इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Ishpipra पाँच मिलीग्राम Tablet एमडी एक एंटीसाइकोटिक दवा है। इसका उपयोग सिजोफ्रेनिया यानी कि एक मानसिक विकार जिसके परिणामस्वरूप मतिभ्रम या भ्रम हो सकता है और किसी व्यक्ति की सोचने और व्यवहार करने की क्षमता पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है और उन्माद के उपचार में उपयोग किया जाता है। इसका उपयोग अवसाद और द्विध्रुवी विकारों के इलाज के लिए भी किया जा सकता है। Ishpipra पाँच मिलीग्राम Tablet एमडी को खाने के साथ या बिना खाए लिया जा सकता है, खासकर सुबह के समय। हालांकि इसे हर दिन एक ही समय पर लेने की सलाह दी जाती है क्योंकि इससे शरीर में दवा का एक समान स्तर बनाए रखने में मदद मिलती है। खुराक और आपको कितनी बार इसकी आवश्यकता है यह आपके डॉक्टर द्वारा तय किया जाएगा ताकि आपको अपने लक्षणों को नियंत्रित करने के लिए सही मात्रा मिल सके। इसे धीरे धीरे बढ़ाया जा सकता है। आपको बेहतर महसूस करने में कुछ सप्ताह लग सकते हैं। किसी भी खुराक को न छोड़ें और बेहतर महसूस होने पर भी उपचार का पूरा कोर्स पूरा करें। यह महत्वपूर्ण है कि यह दवा आपके डॉक्टर से बात किए बिना अचानक बंद न हो क्योंकि इससे आपके लक्षण और खराब हो सकते हैं। इस दवा के कुछ सामान्य Side effects में सिरदर्द, थकान, जी मिचलाना, उल्टी और धुंधली दृष्टि शामिल हैं। यह चक्कर आना और नींद आने का भी कारण बनता है, इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान देने की आवश्यकता हो। कृपया अपने चिकित्सक से परामर्श करें यदि ये दुष्प्रभाव हल नहीं होते हैं या खराब हो जाते हैं। यह दवा आपके रक्त शर्करा और कोलेस्ट्रॉल के स्तर को बढ़ा सकती है। हालांकि स्वस्थ आहार लेकर और नियमित रूप से व्यायाम करके अपनी जीवनशैली में बदलाव करके इस दुष्प्रभाव को कम किया जा सकता है। जब आप यह दवा ले रहे हों तो आपका डॉक्टर समय समय पर आपके रक्त शर्करा और कोलेस्ट्रॉल के स्तर की निगरानी करेगा। अपने चिकित्सक को सूचित करें यदि आप इस दवा को लेते समय मनोदशा या व्यवहार में कोई असामान्य परिवर्तन, नए या बिगड़ते अवसाद या आत्महत्या के विचार विकसित करते हैं। दवा लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आप गर्भवती हैं, गर्भवती होने की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं। आपको शराब पीने से बचना चाहिए क्योंकि इससे कुछ दुष्प्रभाव बढ़ सकते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।